श्री गणेशाय नमः। प्रिय बंधुओं 23 अप्रैल 2023 दिन रविवार को गुरु मीन राशि का त्याग करके और मेष राशि में प्रवेश कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि सन 2023 में गुरुदेव किन किन राशियों पर क्या प्रभाव डाल रहे हैं। इसी संबंध में हम सर्वप्रथम आपको मेष राशि के बारे में बता रहे हैं। मेष राशि वालों के लिए यह वर्ष आर्थिक समृद्धि और खुशहाली लेकर के आ रहा है। रुके हुए कार्य बनेंगे, आपका यश और प्रताप बढ़ेगा, घर में खुशहाली का वातावरण रहेगा। दूसरे नंबर पर हम आपको तुला राशि वालों के बारे में बता रहे हैं। तुला राशि वालों की धार्मिक कार्यों में रुचि रहेगी। विद्यार्थियों को विद्या के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, परंतु अपने पूज्य जनों से आपकी मत भिन्नता हो सकती है। तीसरे स्थान पर वृष राशि वाले जो लोग हैं, उनका यात्रा का योग बन सकता है और सामाजिक सेवा का भी योग बन रहा है। वृश्चिक राशि वालों को कोर्ट कचहरी के मामलों में विजय प्राप्त हो सकती है। अपने बच्चों के स्वास्थ्य का ख्याल रखें। मिथुन राशि वालों को गुरु की कृपा से अपनी नौकरी या व्यवसाय में फायदा होगा। अपने से बड़े अधिकारी और कर्मचारियों अथवा अन्य बड़े लोगों से इन्हें सहयोग प्राप्त होता रहेगा। इन्हें इस वर्ष गुरु की कृपा से धन एवं मान तथा पद और प्रतिष्ठा में इनकी वृद्धि हो सकती है। अब हम आपको धन राशि के बारे में बता रहे हैं कि धन राशि वालों के घर, परिवार एवं कार्य क्षेत्र में प्रसन्नता का वातावरण रहेगा और इनकी आर्थिक समस्याएँ भी समाप्त होंगी। अब हम आपको कर्क राशि के बारे में बता रहे हैं। कर्क राशि वाले अपने कार्य क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे, सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आर्थिक समस्याओं का समाधान भी होगा तथा घर में धन आगमन से प्रसन्नता भी होगी।
मकर राशि वालों के लिए नौकरी या व्यापार के कारण आने वाले धन से घर में खुशी का वातावरण रहेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, परंतु इस वर्ष इन्हें बुरी संगत से बचना चाहिए। सिंह राशि वाले यदि आप नौकरी पेशा हैं तो उसमें आपकी पदोन्नति हो सकती है और यदि आप किसी राजनीतिक पार्टी से संबंध रखते हैं तो आपको उसमें अति महत्वपूर्ण पद प्राप्त हो सकता है। गुरुदेव की कृपा से आप आर्थिक संपन्नता को प्राप्त करेंगे। कुंभ राशि वालों के लिए यह वर्ष उतार चढ़ाव भरा हो सकता है। इस समय कुंभ राशि वालों को चाहिए किसी से झगड़ा ना करें, फिजूल खर्ची और बुरी संगत से इनको इस वर्ष बचना चाहिए। कन्या राशि वालों को बुरी संगत से बचना चाहिए। अपने पूज्यजनों का सम्मान करें, गुरुजनों का सम्मान करें तथा इस वर्ष यदि हो सके तो गुरु के मंत्र का जाप करते रहें। मीन राशि वालों को सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। घर परिवार में मांगलिक कार्य होने के कारण प्रसन्नता का वातावरण निर्मित होगा। बंधुओं, आज के लिए बस इतना ही। आपको आज की यह विषय वस्तु कैसी लगी नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिखें। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।